नमस्कार दोस्तों, हम सबने अपने बच्पन के दिनों में ऊपर से जाते हवाई जहाज को देख टाटा जरूर किया है और जहाज के गुज्रने के बाद पीछे रह गई सफेद लकीर के बारे में भी खूब अनुमान लगाया है कोई उसे जहाज का धुआ बताता था तो कोई बर्फ की लकीर, लेकिन असल में वो क्या था किसी को नहीं मालूम था आज भी हम में से कई लोग है जिनको इस धुए का राज नहीं पता तो चलिए आज हम आपको बताते हैं इस सफेद लकीर का राज अमेरिकी स्पेस एजेंसी, नासा, की एक रिपोर्ट के मुताबिक आसमान में बनने वाली इस सफेद लकीर को कंट्रेल्स कहते हैं कंट्रेल्स भी बादल ही होते हैं लेकिन वह आम बादलों की तरह नहीं बनते ये हवाई जहाज या रॉकेट से बनते हैं और काफी उंचाई पर बनते हैं इस रिपोर्ट में बताया गया है कि जमीन से करीब 8 किलोमीटर उपर और रिन 40 डिग्री सेल्सियस में इस तरह के बादल बनते हैं हवाई जहाज या रॉकेट के एक्जॉस्ट फैन से एरोसॉल्स एक तरह का धुआ निकलते हैं जब आसमान की नमी इन एरोसॉल्स से साथ जम जाती है तो कंट्रेल्स बनते हैं आपको बता दे की कंट्रेल्स सबसे पहले साल 1920 में दुसरे विश्व युद्ध के दोरान देखे गए थे उस वक्त कई खबरे ऐसी आई थी कि इस धुए के कारण कई विमान आपस में टक्रा गए थे क्योंकि उन्हें कुछ दिखाई नहीं दे रहा था ऐसी ही और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें आपका धन्यवाद